हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? लेक्चर नंबर एट पे हम लोग पहुँच गए हैं और आज लेक्चर नंबर एट में हम लोग बात करने वाले हैं कि molecularity of reaction क्या होता है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं कि देखो molecularity of reaction के बारे में हम लोग बात करेंगे तो सबसे पहले एक चीज समझ लीजिए कि ये जो है molecularity जो टर्म है ये सिंगल स्टेप रिएक्शन के लिए डिफाइन किया जाता है, मल्टी स्टेप रिएक्शन के लिए ये चीज डिफाइंड ही नहीं है। तो हमने यहां पे लिख रखा है कि this concept is useful for single step reaction. तो पहली बात आपको ध्यान रखनी चाहिए कि भाई ये जो है वो सिंगल स्टेप रिएक्शन के लिए होता है और सिंगल स्टेप रिएक्शन को ही हम लोग बोलते हैं एलिमेंट्री रिएक्शन। क्लियर है ये बात? अच्छा, यहां पे हमने लिखा है कि the number of molecules of reactant that take part in elementary reaction, elementary मतलब सिंगल स्टेप, उसी को हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं molecularity, कि कितने मॉलिक्यूल्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं। अब आपने एक चीज पढ़ा था कि कोलिजन थ्योरी क्या चीज होती है, तो बोलता है कि मॉलिक्यूल्स, मॉलिक्यूल्स इफेक्टिवली कोलाइड अगर करेगा तो प्रोडक्ट देगा। कोलिजन थ्योरी है, कोलिजन थ्योरी बताती है कि सारे के सारे मॉलिक्यूल्स जो कोलाइड करते हैं वो प्रोडक्ट नहीं देते। इफेक्टिव जो कोलिजन होता है, इफेक्टिव कोलिजन का क्या-क्या क्राइटेरिया है वो भी अपन बात करेंगे। तो फिलहाल समझ लीजिए कि एक इफेक्टिव कोलिजन होना चाहिए। समझ में आ रहा है? <clears throat> जैसे एक एग्जांपल समझ में आता है कि देखो भाई, एक लड़का और एक लड़की अगर मिले तो उनमें ऐसे ही बात नहीं बन जाएगी, इफेक्टिव मिलन होना चाहिए। इफेक्टिव मतलब समझ में आ रहा है कि भाई तुम थोड़े बने बन ठन के होने चाहिए, ठीक, स्मार्ट दिखने चाहिए, गाड़ी वगैरह होना चाहिए। ऐसे ही नहीं कि मिल के आ गए और जो है बात बन गई, ना ना ना, ऐसे नहीं चलेगा। ठीक है, तो बात समझ में आ रही है, इफेक्टिव कोलिजन चाहिए। अच्छा, दूसरी बात है कि the number of molecules atom of a reaction, molecules या एटम जिसकी भी बात करें, of a reactant must must collide effectively to give product in an elementary reaction. वही बात है, बोलता है कि अगर प्रोडक्ट बनाना है तो मॉलिक्यूल्स या एटम को इफेक्टिव कोलिजन से होकर गुजरना पड़ेगा। और सिंगल स्टेप रिएक्शन की बात चल रही है, तो सिंगल स्टेप रिएक्शन में अगर आपको इफेक्टिव कोलिजन होगा तो प्रोडक्ट मिलेगा। उसके बाद बोलता है कि molecularity is defined for complex, is not defined for complex reaction. अच्छा, यही बात हम लोग बात कर रहे हैं कि भाई कॉम्प्लेक्स में ना हमको पता ही नहीं चलता है कि molecularity कितनी है, कि अगर बहुत सारे स्टेप हो रहे हैं इन्वॉल्व तो हम molecularity की बात वहां पे नहीं करेंगे। क्लियर है, क्योंकि वो कॉम्प्लेक्स होता है उसको समझना। अच्छा, अब है हमारे पास कि ये जो एलिमेंट्री रिएक्शन है, कैसे पता चलेगा कि एलिमेंट्री रिएक्शन है? तो हमने मान लीजिए ले लिया कि A plus B gives C, और हम बोल रहे हैं कि अच्छा फिलहाल अभी मत बोलो कि इसको एलिमेंट्री, हम बोल रहे हैं कि A plus B gives C, और एक्सपेरिमेंटली हमने देखा कि rate is equal to K into A पे पावर वन आया, बी पे पावर वन आया, एक्सपेरिमेंटली। ठीक है, इसको देख के नहीं लिख दिया मैंने, एक्सपेरिमेंटली ऐसा आया। अब हमने देखा कि भाई यहां पे स्टोचियोमेट्री वन था, यहां भी स्टोचियोमेट्री वन था। अब यही स्टोचियोमेट्री अगर पावर में आ गया, एक्सपेरिमेंट के थ्रू हमने देखा कि भाई उसका जो स्टोचियोमेट्री है और यहां का पावर मैच कर रहा है, तो हम बोले अगर ऐसा हो जाए तो हम इस रिएक्शन को क्या बोलते हैं, एलिमेंट्री रिएक्शन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एलिमेंट्री रिएक्शन। और एलिमेंट्री रिएक्शन में जितना ऑर्डर होगा उतनी ही क्या होगी, molecularity होगी। मतलब ए और बी मिलके क्या कर रहे हैं, दोनों कोलाइड हो रहे होंगे।
तो यहाँ पे कितने मॉलिक्यूल्स या कितने एटम्स कोलाइड हो रहे हैं? जवाब है दो, इसलिए इसकी molecularity कितनी हो गई? दो हो गई। ऑर्डर कितना हो गया? ऑर्डर भी टू है, देखिए वन प्लस वन क्या हो गया? टू हो गया। अच्छा, इस पे हम लोग कुछ एग्जांपल्स ले लेते हैं। जैसे यहाँ पे लिया हुआ है कि N H four N O two gives N two plus twice of H two. ये एक एलिमेंट्री रिएक्शन है। अगर ये एक एलिमेंट्री रिएक्शन है तो आप क्या बोल सकते हैं कि rate is equal to K into जो उसका रिएक्टेंट है, पे, पे, रिएक्टेंट पे पावर क्या हो जाएगा, जो इसका स्टोचियोमेट्री था, स्टोचियोमेट्री कितना था? वन था, तो यहाँ पे वन लिख दिया। अच्छा, अब हमको दिख रहा है कि molecularity यहाँ पे भी वन है, क्योंकि एक ही एक ही मॉलिक्यूल्स है जो कि क्या हो रहा है, ब्रेक हो रहा है, तो एक ही मॉलिक्यूलर मतलब एक मॉलिक्यूल की कहानी है, इसलिए molecularity एक होगी। ऑर्डर भी कितना है तो वन है। और हमने यही चीज बोला हुआ था कि अगर ये सिंगल स्टेप रिएक्शन है या हम इसको बोलते हैं एलिमेंट्री रिएक्शन है, तो यहाँ पे क्या होगा, molecularity और ऑर्डर दोनों क्या आएंगे, सेम आएंगे। अच्छा, चूंकि यहाँ पे molecularity जो है वो वन है, तो हम इसको क्या बोलते हैं, यूनिमॉलिक्यूलर रिएक्शन। यूनि मतलब वन, तो यूनिमॉलिक्यूलर रिएक्शन। क्लियर है ये बात? अच्छा, सेकंड बात पे आते हैं। सेकंड मान लीजिए हमने यहाँ पे एक रिएक्शन ले लिया कि twice of H I gives H two plus I two, और रेट एक्सपेरिमेंटली देखा गया कि रेट कैसा था, तो बोला के इंटू एच आई पे पावर टू। एक्सपेरिमेंटली इसको देख के नहीं लिख रहा हूं, समझ में आ रहा है। जब हमने देखा कि भाई उसका स्टोचियोमेट्री और ये जो ऑर्डर है दोनों सेम आ रहा है, तब हम बोल रहे हैं कि ये क्या है, ये एक सिंगल स्टेप रिएक्शन है। ओके, उसके बाद हम लोग बोल रहे हैं कि molecularity कितनी होगी, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। क्यों molecularity दो आएगी? क्योंकि यहाँ पे एच टू, ये जो है ना एच आई, एच आई दो मॉलिक्यूल्स आएंगे एच आई के मिलेंगे, तब जाके H two plus I two मिलेगा, मतलब दो की कहानी है। तो molecularity कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। और आपने देखा कि यहाँ पे ऑर्डर भी टू आता है, तो आपने वही चीज यहाँ पे वेरीफाई कर लिया कि भाई molecularity और ऑर्डर दोनों यहाँ पे इक्वली आएंगे हर जगह पे। कहां कहां इक्वल आएंगे, सिंगल स्टेप रिएक्शन। जब भी सिंगल स्टेप रिएक्शन होगा, जिसको हम बोलते हैं एलिमेंट्री रिएक्शन, तो वहां पे molecularity और ऑर्डर सेम आएंगे। अच्छा, अब है कि molecularity अगर दो आती है तो हम इसको बोलते हैं बायोमोलिक्यूलर। पहला में क्या देखा था हमने कि यूनिमॉलिक्यूलर था, ये कैसा है, बायोमोलिक्यूलर है। बायो मतलब बायोलॉजी नहीं भाई, बाई मतलब यहां पे बायो मत पढ़ लेना इसको, ठीक है, ये है बाई molecularity. तो बाई molecularity अगर है तो हम क्या बोलेंगे, टू होगा। ओके, लिखते इसको बी आई ओ है, बोलते हैं बाई। ओके, थर्ड है, थर्ड अपने पास जो नेक्स्ट जो अपना रिएक्शन है, फोर्थ है सॉरी, तो यहां पे है twice of N O plus O two gives twice of N O two. फिर आपने यहाँ पे रेट देखा, एक्सपेरिमेंटली आपने रेट देखा, तो एक्सपेरिमेंटली आपने जब रेट देखा तो आपको दिखाई दिया कि भाई NO2 पे पावर टू है, O2 पे पावर वन है। देखा आपने कि ये तो स्टोचियोमेट्री के साथ मीट, मैच कर रहा है। अब स्टोचियोमेट्री के साथ अगर मैच करेगा तो हम क्या बोलेंगे कि ये एक एलिमेंट्री रिएक्शन है, और एलिमेंट्री रिएक्शन है। फिर आपने बोला molecularity कितनी होगी, तो हमने बोला दो इसके हैं, एक इसका है, मतलब तीन है, तो molecularity कितनी हो गई, तीन। तो हम इसको बोलते हैं टरमोलिक्यूलर।
क्या बोलते हैं? टर मॉलिक्यूलर। टर मतलब होता है तीन। ऑर्डर भी कितने हैं? तो ऑर्डर है टू प्लस वन, कितना आ गया? थ्री। तो हम लोग वही बात कर रहे हैं कि भाई molecularity और ऑर्डर दोनों बराबर आते हैं एलिमेंट्री रिएक्शन में। तो यहाँ पे हमने डायग्राम बना के भी आपको समझाने की कोशिश की है कि देखो एक ए इधर से आ रहा होगा, बी इधर से आ रहा होगा, सी नीचे से आ रहा होगा, सब टकरा जा रहे होंगे, सब एक ही समय पे टकरा रहे होंगे। देख रहे हो कितना कम प्रोबेबिलिटी है कि सब एकदम जुम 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 करके क्या हो रहा है कि मॉलिक्यूल्स जो है मूव कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि तीन मॉलिक्यूल्स एक साथ टकराए, ऐसा चांसेस कम होता है, है ना। तो हम बोलते हैं कि ये जो molecularity तीन है या तीन से ऊपर बहुत रेयर होता है। तो तीन तक तो हम लोग बर्दाश्त कर लेते हैं, लेकिन तीन के ऊपर हम बोलते हैं नहीं होता। ठीक है, तीन के ऊपर अगर आ रहा है तो आप बोलिएगा नहीं वो सिंगल स्टेप नहीं है, वो मल्टीपल स्टेप है। करेंगे उसके बारे में बात। अगला है C H three C O O C two H five plus H two, ये हम लोग को देता है C H three C O O H और C two H five O H. बड़ा फेमस रिएक्शन है, इसको हम लोग बोलते हैं हाइड्रोलाइसिस ऑफ ईस्टर। तो यहां पे देखा गया कि जो रेट है, रेट कैसा आ रहा है, तो इसके पहला वाला जो रिएक्टेंट था मतलब C H three C O O C two H five पे पावर वन और एच टू ओ पे पावर था ही नहीं। क्या मतलब हुआ इसका? तो बोला कि देखो यहां पे क्या है ना कि कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वाटर बदल नहीं रहा है। अब किसी का कॉन्सेंट्रेशन नहीं बदल रहा है तो हम कैसे माने कि वो यूज हो रहा है रिएक्शन में? इतना ज्यादा एक्सेस अमाउंट में वाटर था, समझ रहे हो? समझाता हूं मैं आपको, रुको। हम बोल रहे हैं कि भाई यहां पे हमने दो लिए मॉलिक्यूल, एक लिया हमने कौन सा C H three C O O C two H five और साथ में हमने क्या लिया, वाटर लिया। हम देख रहे हैं कि वाटर इतना एक्सेस में था कि वाटर में कोई चेंज नहीं आया उसके कॉन्सेंट्रेशन में, ठीक है ना, तो उसका कॉन्सेंट्रेशन कम हुआ ना तो बढ़ा। तो हम बोल रहे हैं कि शायद एच टू ओ पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं एक्सपेरिमेंटली देखा गया कि K into C H three C O O C two H five पे पावर वन, इसके, इसके ऊपर पावर था जीरो। ठीक है, समझ में आ गया। तो यहाँ पे लिख दिया है रीजन कि भाई concentration of water is not changing, इसीलिए रेट इज इक्वल टू हो जाएगा के पे के इंटू या के डैश बोल दो ना। ये देखो ये, ये, ये जो के और एच टू ओ का जो कॉन्सेंट्रेशन होता, जो थोड़ा सा चेंज होता, थोड़ा सा मतलब लगभग कांस्टेंट है, तो लगभग कांस्टेंट है तो हम के को नया नाम बोल दिए, बोल दिए के डैश ही है, K dash into C H three C O O C two H five. यहाँ पे ऑर्डर कितना आया बेटा, वन आया ऑर्डर, लेकिन molecularity कितनी आ गई, दो। क्या है इस बार ऑर्डर और molecularity सेम नहीं आ रही है, समझो इस बात को। ऑर्डर आया वन, molecularity आई दो, क्योंकि भले एक्सेस अमाउंट में था, आप बोल रहे हैं कि सर कॉन्सेंट्रेशन नहीं बदला है, लेकिन क्या एच टू ओ के बिना ये बात बन पाती? जवाब है नहीं, नहीं बन पाता। अगर नहीं बन पाता तो molecularity कितनी होगी, दो होगी कि नहीं? तो देखो ये चीज यहां पे जाके बदल जाता है, जब भी एक्सेस अमाउंट वाला बात आता है ना तब ये चीज अलग हो जाती है, मतलब ऑर्डर और molecularity अलग अलग हो जाती है। तो हम इसको बोलते हैं बाई मॉलिक्यूलर रिएक्शन। बाई मॉलिक्यूलर क्यों बोला? क्योंकि दो हैं तो molecularity दो है, लेकिन ऑर्डर वन है। और इसी चीज को बोला जाता है सूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन। इसको भी क्या बोला जाता है, सूडो फर्स्ट, मतलब धोखा है, है ना। आपको लग रहा है दो है और है ये बेसिकली एक, मतलब सूडो फर्स्ट है।
तो सूडो फर्स्ट में जब भी सूडो वाली बात आ जाएगी ना तो ऑर्डर और मॉलिक्यूलरिटी सेम नहीं रहेंगे। कहीं पे लिख दूं इस बात को नोट में, नोट में लिख देना कि आ, सूडो जब हो, सूडो मतलब धोखा, ठीक है, तो धोखा देगा ये। सूडो जब होगा तो क्या होगा, order is not equal to molecularity, ठीक है। तो इस चीज को नोट में हमने करके यहां पे रख दिया। कितने का नोट है? 2000 का, हाँ गुलाबी वाला। ओके, नेक्स्ट है कि नेक्स्ट है कि inversion of cane sugar. Cane sugar का इन्वर्जन वाला जो रिएक्शन है वो हमने पहले भी देखा था। उसमें क्या होता है कि C twelve H twenty two O eleven जो कि लेवो होता है, एच टू ओ के साथ रिएक्ट करके और क्या देगा, C six H C six H twelve O six levo और C six H H twelve O six dextro देता है। तो देखो ये मेजर क्वांटिटी होता है इसका, मेजर क्वांटिटी है डेक्स्ट्रो, हमने लिया था लेवो, मिला हमको डेक्स्ट्रो, तो हम क्या बोलेंगे, इन्वर्जन हो गया। तो इसी इसीलिए इसका नाम है इन्वर्जन ऑफ केन शुगर। और रेट यहाँ पे क्या हो जाएगा, रेट हो जाएगा C twelve H twenty two O eleven पे पावर वन, एच टू ओ पे पावर वन। अब चूंकि एच टू ओ पे पावर वन है लेकिन एच टू ओ का अमाउंट इतना ज्यादा है कि उसमें कॉन्सेंट्रेशन में कोई बदलाव नहीं हुआ है। अब कॉन्सेंट्रेशन में कोई बदलाव हुआ नहीं तो क्या ये एक कांस्टेंट बन जाएगा? तो के ये भी एक कांस्टेंट है, के एक कांस्टेंट है। एच टू ओ का जो कॉन्सेंट्रेशन था वो इतना कम चेंज हुआ, इतना कम चेंज हुआ कि हम उसको ट्रीट कर रहे हैं कि वो कांस्टेंट है। तो ये दोनों कांस्टेंट मिलके एक नया कांस्टेंट बन गया, नाम क्या है उसका, के डैश। तो rate is equal to K dash C twelve H twenty two O eleven. अब आपको दिख रहा है कि ऑर्डर यहां पे वन है तो ऑर्डर हमने वन लिख दिया, लेकिन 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 मॉलिक्यूलरिटी दो है, गलती से भी भूलना मत इस बात को, ठीक है। तो यहां पे भी क्या आ रही है बात, चक्कर क्या आ रही है कि यहां पे भी हमको लग रहा था कि हमारा ऑर्डर टू, टू आना चाहिए, बट है कितना ऑर्डर वन। क्यों है, समझ में आ गया। अच्छा, नेक्स्ट रिएक्शन पे आते हैं। नेक्स्ट रिएक्शन है कि मान लीजिए एक जनरल रिएक्शन हमने ले लिया कि two A plus B gives C, B जो है वो एक्सेस में है, तो आप क्या बोलते हैं कि रेट इज इक्वल टू हो जाएगा, आप देख पा रहे हो यहाँ पे, यहाँ पे बात कर रहा हूं मैं, ये इस, इस लाइन पे rate is equal to K और ए का कॉन्सेंट्रेशन का स्क्वायर, बी पे पावर वन, और ये बी जो है वो एक्सेस अमाउंट में था, हम उसको बोल रहे हैं कि ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट है तो के डैश बोल दीजिए और ए का पावर टू। अब यहां पे आपको दिख रहा होगा कि मॉलिक्यूलरिटी तो तीन है लेकिन ऑर्डर दो है, तो इसको हम बोलते हैं सूडो सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन। ये एक बढ़िया एग्जांपल हो सकता है सूडो सेकेंड ऑर्डर का, ठीक है, इस तरीके से लिख के बता दीजिएगा वहां पे। ओके, आगे बढ़े। अब है अपने पास कि X plus Y gives Z, two नहीं है ये जेड है, ओके जेड, और ये बोला है कि एलिमेंट्री रिएक्शन है। कैसे पता चला होगा उसको एलिमेंट्री है? देखो उसने एक्सपेरिमेंट किए होंगे, उसके बाद रेट ऑर्डर लिखा होगा, फिर देखा होगा कि अरे ये तो स्टोचियोमेट्री के साथ मीट कर रहा है, मतलब मैच कर रहा है। अब स्टोचियोमेट्री के साथ जब उसके पावर मैच करने लगते हैं तो हम उसको क्या बोलते हैं, हम उसको बोलते हैं एलिमेंट्री रिएक्शन है, सिंगल स्टेप रिएक्शन है। और यहां पे क्या आ गया, तो बोलेंगे ऑर्डर भी टू है और मॉलिक्यूलरिटी भी कितनी है, टू है। क्लियर है ये बात? अच्छा, अब देखो, अगर है हमारे पास एक कॉम्प्लेक्स रिएक्शन जिसको हम बोलते हैं कि मल्टी स्टेप रिएक्शन, बहुत सारे बहुत सारे इसमें स्टेप इन्वॉल्व होंगे। तो ऐसे सिचुएशन में जैसे हमने यहाँ पे एक एग्जांपल ले रखा है, एग्जांपल नंबर वन दिख रहा है आपको? हाँ, तो हम लोग बात कर रहे हैं कि NO2 plus CO gives NO plus CO2, जो कि एक कॉम्प्लेक्स रिएक्शन है। तो कॉम्प्लेक्स रिएक्शन में हमने देखा एक्सपेरिमेंटली कि रेट इज इक्वल टू होता है K into N O two पे पावर टू। अब चूंकि ये एलिमेंट्री तो है नहीं कि आप इसके स्टोचियोमेट्री के बराबर लिख दीजिएगा, ठीक है। हमने बोला कि भाई इसका ऑर्डर है टू, एक्सपेरिमेंटल बात है ये, बोला ठीक है। हमने इस रिएक्शन को देख के बोला कि molecularity होगी दो। क्यों? हमने बोला भाई ये किसके मॉलिक्यूल होंगे, इसके मॉलिक्यूल होंगे और इसकी मॉलिक्यूलरिटी जो है वो दो होगी। गलत हो गया। क्यों गलत हो गया? क्योंकि भाई मल्टी स्टेप के लिए molecularity डिफाइंड ही नहीं है। तो यही चीज हमने यहां पे क्रॉस किया और क्रॉस करके लिख दिया कि नॉट डिफाइंड। क्लियर है? यही याद दिलाया था स्टार्टिंग में भी। अच्छा, सेकंड जो मैंने एग्जांपल लिया है वो है C H three C H O, और ये अपने को देगा ब्रेक होके C H four and C O. Complex reaction होता है, ठीक है, इतना आसानी से नहीं जितना आसानी से लिखा हुआ है। अच्छा, तो आपने रेट देखा इसका, एक्सपेरिमेंटल है ये चीज, यहां लिख दूं एक्सपेरिमेंटली आपने देखा है। क्या देखा? तो आपने देखा कि K into concentration of C H three C H O पे पावर थ्री बाई टू आया, ठीक है, एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है। हमको पता है कि ऑर्डर निगेटिव हो सकता है, फ्रैक्शन में हो सकता है, डेसिमल में हो सकता है, ठीक है। फिर से पूछे आपसे कोई molecularity कितनी होगी, वन तो नहीं बोल दोगे कि सर एक ही है यहाँ पे, तो नहीं बोलेंगे नॉट डिफाइंड। भाई ये चीज जो है molecularity जो है ये मल्टी स्टेप के लिए डिफाइंड ही नहीं है। अब एक चीज ध्यान रखना यहाँ पे कि ऑर्डर जो होता है वो एक एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज है और molecularity जो है ये एक थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है, थ्योरी बताती है कि भाई ऐसे ऐसे हुआ होगा, ठीक है। तो हमेशा जीतेगा कौन? क्योंकि एक्सपेरिमेंटल वैल्यू जीतेगी। साइंस जो है वो टोटली बेस्ड किस पे है? एक्सपेरिमेंट पे, ठीक है, ना कि आपकी थ्योरी पे। भाई थ्योरी क्या है? एक मनगढ़ंत कहानी है जो, जो क्या करता है, जो रियल चीज को एक्सप्लेन करता है, ठीक है। लेकिन जरूरी तो नहीं कि भाई जो आप अपने मन में सोचेंगे वैसे ही नेचर चलेगा, ऐसा तो नहीं है। क्लियर है ये चीज? अच्छा, अगला है कि एक क्वेश्चन पूछता है, बोलता है कि molecularity जनरली हमेशा तीन से ब-, तीन के बराबर या छोटा होता है, क्यों ऐसा? तो उसका आंसर है कि the probability of simultaneously simultaneous and effective collision of three molecules in a very, uh, is very low. क्या बोला है कि भाई molecularity होता क्या है कि molecularity मतलब होता है कि कितने मॉलिक्यूल्स एक साथ इफेक्टिव कोलिजन कर रहे हैं। तो हम बोलेंगे तीन से बड़ा नहीं हो सकता। क्यों? क्यों नहीं बड़ा हो सकता है भाई? या तीन से छोटा ही क्यों होगा molecularity? क्योंकि तीन, अ, मॉलिक्यूल्स का एक साथ कोलाइड होना और इफेक्टिव कोलिजन होना ठीक है, ये बहुत रेयर चांस है, बहुत कम प्रोबेबिलिटी होती है और तीन से बड़ा तो होता ही नहीं है। तो यही चीज हमने यहाँ पे लिख रखा है कि the probability of simultaneous and effective collision of three molecules is very low, hence termolecularity, ter मतलब थ्री, और higher molecularity reaction are rarely observed. Clear है ये चीज? तो ये आंसर आपको लिखना आना चाहिए। अगला जो है ना, हमने आप यहाँ पे एक डिफरेंस बना लिया है कि भाई ऑर्डर ऑफ रिएक्शन और molecularity जो कभी-कभी तो सेम भी आती है, उसमें फर्क क्या है। तो हमने सबसे पहली बात तो वही लिख दिया कि भाई ये एक्सपेरिमेंटल है, देख रहे हो यहाँ पे फर्स्ट जो पॉइंट है वो है कि ये एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है, और यहाँ पे हमने बोल दिया कि ये एक थ्योरेटिकल, थ्योरेटिकली डिटरमाइंड वैल्यू है। अगेन ऑर्डर की तरफ आप लिखेंगे कि determined for elementary as well as complex, elementary complex दोनों के लिए ये डिफाइंड होता है। और ध्यान रहे molecularity हमेशा डिफाइंड होता है किसके लिए, एलिमेंट्री रिएक्शन के लिए। ओके, उसके बाद है कि order can be negative, zero, positive, fraction etcetera, etcetera मतलब डेसिमल। ओके, अब है कि molecularity मतलब है कि नंबर ऑफ एटम्स। भाई नंबर ऑफ एटम्स आधा कैसे ले सकते हो आप, फ्रैक्शन में कैसे ले सकते हो, निगेटिव कैसे ले सकते हो, नहीं होगा, मतलब केवल और केवल पॉजिटिव होंगे और इंटीजर होंगे। तो ये तीसरा डिफरेंस हो गया। चौथी चीज है कि ऑर्डर, अ, तीन से बड़ा भी हो सकता है। हमने देखा था कि एन ऑर्डर तक हम लोग जब बात कर रहे थे, दस ऑर्डर, बारह ऑर्डर, लेकिन molecularity तीन से बड़ा हो ही नहीं सकता, हमने अभी अभी देखा। तो इस तरीके से ये डिफरेंस दिया हुआ है। I hope आपको ये लेक्चर, छोटा सा लेक्चर, सुंदर सा क्लियर हो गया होगा। चलो ठीक है, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.